Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं पूनम और आज मैं रिव्यू करने वाली हूं एक लहंगे चोली का जो मैंने flipkart से परचेज किया है। सो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। बट स्टार्ट करने से पहले आपको क्या करना है, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना है, मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब जरूर करना है क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है, और साथ ही बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करना है ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियो सबसे पहले आपको नोटिफाई हो। सो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सो flipkart से जो मैंने लहंगा परचेज किया वो कुछ इस तरह से है, मरून कलर में है और इसका प्राइस 1116 रुपीज है। ये अमेज़न पे भी अवेलेबल है। सो उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां भी चेकआउट कर सकते हो, आप वहां पे भी प्राइस कंपेयर कर सकते हो, जहां से आपको कम प्राइस में मिला वहां से ही परचेज करना। सो चलिए हम इसे ओपन करके देख लेते हैं कि लहंगे का क्वालिटी हमें कैसा रिसीव हुआ है। सो गाइस, यहाँ पे मुझे तीन चीजें रिसीव हुई है, एक सेमी स्टिच लहंगा, एक अनस्टिच ब्लाउज पीस और एक दुपट्टा। सो चलिए हम वन बाय वन करके सारी चीजें देख लेते हैं कि हमें कैसे रिसीव हुई है। सो सबसे पहले मैं ब्लाउज पीस की बात करूँ तो ब्लाउज पीस मुझे कुछ इस तरह से रिसीव हुआ है टू पार्ट में। यहाँ पे इसका शोल्डर का पार्ट है और ये मेन ब्लाउज है। सो ब्लाउज पीस के आगे हमें कुछ इस तरह से वर्क मिलता है जो बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। आप देख सकते हो एम्ब्रॉयडर का वर्क बहुत ही ज्यादा अच्छा और फिनिशिंग वाला है और एम्ब्रॉयडर का वर्क गोल्डन कलर में है। सो ये मरून कलर में मुझे रिसीव हुआ और मटेरियल की क्वालिटी भी काफी अच्छी है। सो ब्लाउज पीस मुझे काफी अच्छा लगा है। ब्लाउज पीस के लिए मैं जरूर थम्स अप देना चाहूंगी। यहाँ पे हमें स्लीव्स का पार्ट मिलता है जो कुछ इस तरह से है और यहाँ पे भी एम्ब्रॉयडर का वर्क दिया है जो बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। अब देख सकते हो स्लीव्स का पार्ट भी हमें कुछ इस तरह से रिसीव हुआ है। इसका आप 3/4 स्लीव्स आराम से बनवा सकते हो। नेक्स्ट हमें लहंगा रिसीव हुआ है जो पर्सनली मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है। सो लहंगा कुछ इस तरह से है, पूरा प्लेन मरून कलर में है और नीचे की ओर एम्ब्रॉयडर का वर्क दिया है जो कुछ इस तरह से है। एम्ब्रॉयडर का वर्क भी बहुत ही ज्यादा क्लासी लग रहा है और एकदम फिनिशिंग वाला वर्क है और पीकॉक का वर्क अभी बहुत ही ज्यादा ट्रेंडी है। सो एकदम ही मुझे ये लहंगा क्लासी लगा है। बट इसके मटेरियल की बात करूँ तो मटेरियल हमें सिल्क मिला है बट अंदर हमें कोई इनर नहीं मिला है। ये एक सिंगल फैब्रिक में ही है और ये स्मॉल टू एक्सेल आराम से वेयर कर सकते हैं। घेरे की बात करूँ तो अगेन मुझे 2.25-2.5 मीटर तक घेरा है। सो एटलीस्ट 3 मीटर का घेरा होना चाहिए तो ही एकदम अच्छा लुक लगता है लहंगे का। बट यहाँ पे हमें 2.25 और 2.5 मीटर तक घेरा दिया है। सो इसे स्मॉल और मीडियम आराम से वेयर कर सकते हैं। सो दुपट्टा हमें कुछ इस तरह से रिसीव हुआ है। मुझे ज्यादा अच्छा नहीं लगा है, ओके ओके लगा है। और नेट का मटेरियल है और यहाँ पे कुछ इस तरह से लेस दिया है और दुपट्टे का लेंथ 2 मीटर तक होगा।
सो दुपट्टे का लेंथ काफी छोटा नहीं है, ओके ओके है। सो ओवरऑल लहंगे की बात करूँ तो लहंगा मुझे पसंद आया है, बट इसके साथ हमें कोई इनर नहीं मिलता है। बट इसका जो एम्ब्रॉयडर का वर्क है वो मुझे पर्सनली काफी अच्छा लगा है। तो ओवरऑल ये प्रोडक्ट मुझे ओके ओके लगा है। सो गाइस चलिए हम इसे वेयर करके देख लेते हैं कि लुक में कैसा लगता है।